गणेश सिंह मध्य प्रदेश बीजेपी के दिग्गज नेता हैं और इस बार सतना से चुनाव लड़ रहे हैं और मौजूदा सतना से बीजेपी के सांसद भी गणेश सिंह ही हैं। जीत की हैट्रिक लगा चुके गणेश सिंह एक बार फिर से बीजेपी आलाकमान पर अपना विश्वास जता चुके हैं और बीजेपी आलाकमान ने उन्हें फिर से उम्मीदवार बना दिया है। सतना लोकसभा सीट से चुनावी जंग में गणेश सिंह उतर चुके हैं। 2 जुलाई उन्नीस सौ बासठ में खहरिया गांव में जन्मे गणेश सिंह का शुरुआती सफर जो रहा वो काफ़ी संघर्ष भरा रहा था। बचपन उनका संघर्षों में बीता, लेकिन जिंदगी के संघर्ष में उन्होंने कभी भी हार नहीं मानी। गणेश सिंह ने अवधेश प्रताप सिंह विश्वविद्यालय से स्नातक करके उसके बाद एलएलबी की और फिर वकालत को अपना पेशा बनाया। वो वकील बन गए और वकालत करने लगे। 80 के दशक में जनसंघ से गणेश सिंह जुड़े। इस दौरान जनता पार्टी के कई आंदोलनों में शामिल होकर गणेश सिंह ने अपने जिले का नेतृत्व किया। उन्नीस सौ पचानवे में गणेश सिंह ने जिला परिषद सदस्य बनकर राजनीति का ककहरा सीखा और इसी दौरान गणेश सिंह जिला परिषद अध्यक्ष की कुर्सी तक भी पहुंच गए। जिला परिषद अध्यक्ष रहते हुए तत्कालीन मुख्यमंत्री उमा भारती ने 2004 में लोकसभा का टिकट देकर गणेश सिंह को संसद पहुंचने का रास्ता दिखा दिया। 2009 में हुए लोकसभा चुनाव में भी गणेश सिंह ने जीत का सिलसिला अपना जारी रखा और इसके बाद 2014 लोकसभा चुनाव में एक बार फिर से गणेश सिंह ने सतना में अपना डंका बजा दिया। इस चुनाव में गणेश सिंह ने राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री अर्जुन सिंह के बेटे अजय सिंह को हराया था। अपने संसदीय कार्यकाल के दौरान गणेश सिंह कई सारी कमेटियों का हिस्सा बने और हर जगह गणेश सिंह ने अपनी नेतृत्व क्षमता का लोहा भी मनवाया। 2019 लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने एक बार फिर से गणेश सिंह पर भरोसा जताया है, लेकिन क्या सतना की जनता गणेश सिंह की राजनीति की पिच पर चौका मारने उन्हें देगी? ये सवाल इसलिए हम पूछ रहे हैं या उठा रहे हैं कि जब जब गणेश सिंह लोकसभा का चुनाव जीते तब तब मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार थी, लेकिन इस बार मध्य प्रदेश में सरकार कांग्रेस की है, kamalnath की सरकार है और इसलिए राज्य का राजनीतिक माहौल पहले से काफी बदला हुआ है। लेकिन क्योंकि गणेश सिंह दिग्गज बड़े नेता हैं, वो जीत की तीन बार हैट्रिक लगा चुके हैं, उनकी पकड़ अपने कार्यकर्ताओं पर जबरदस्त है, इलाके में विकास के लिए उन्हें जाना जाता है, गणेश सिंह का संपर्क बहुत अच्छा है, गणेश सिंह लोगों से जुड़े हुए हैं, तो देखना यह होगा कि क्या गणेश सिंह जीत का चौका इस बार लगाकर संसद पहुंच पाते हैं, दिल्ली का रुख करते हैं या नहीं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you very much.